Just1TV ने AJ Research and Pharma के साथ एक intiative शुरू किया है, जहां पे हम पाकिस्तान के लीडिंग कंसल्टेंट और डॉक्टर्स जो हैं उनको बुलवाएंगे।
ऑस्टियोपोरोसिस है क्या, इसकी प्रेवलेंस क्या है और इसकी प्रिवेंशन क्या है?
ख़वातीन में हार्मोनल चेंजेस है जिसकी वजह से बोन थोड़ी सी अब्जॉर्ब ज़्यादा होती हैं बनने की निस्बत। इसी तरह मर्दों में यही ऑस्टियोपोरोसिस वो थोड़ी सी डिलेड और होती है औरतों की निस्बत, तो तकरीबन दस साल का फ़र्क होता है। डायबिटीज़ हड्डियों को नरम करती है, ऑस्टियोपोरोसिस करती है।
बच्चों में क्या होता है? बच्चों में भी हड्डियां कमज़ोर होती हैं?
बच्चों में हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं विटामिन डी की डेफिशिएंसी से।
कोरोना वायरस की वजह से पैनिक तो हर जगह पे है, लेकिन क्या कोरोना वायरस पे हम अच्छे तरीके से लोगों को मशवरा दे पा रहे हैं? बिल्कुल नहीं। हर बंदा एक्सपर्ट बना हुआ है, हर बंदा उसकी टेक्निकल साइड पे, मेडिकल साइड पे गुफ्तगू कर रहे हैं। शायद ये उनके करने वाली बात नहीं। This is a very sensitive area जिसमें हर कोई क्वालिफाइड नहीं है। हमने रियलाइज किया कि पाकिस्तान में हेल्थ के हवाले से awarness का कोई ऐसा प्रोग्राम किसी टीवी चैनल पे, वो मेन स्ट्रीम मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, आपको नजर नहीं आता। अच्छे कॉम्पिटेंट डॉक्टर जो है, जो आपसे बड़े रेगुलर इन इश्यूज पे बैठ के बात करें, और कोरोना नहीं, अब हमने रियलाइज किया कि हमें अपने हेल्थ के मामलात को बहुत रेगुलरली उन लोगों से सुनना है जिनकी ये एक्सपर्टीज है, जिनका ये फोर्टे है, जो डे टू डे बेसिस पे इन मामलात को देखते हैं। just1TV ने AJ Research and Pharma के साथ एक intiative शुरू किया है, जहां पे हम पाकिस्तान के लीडिंग कंसल्टेंट और डॉक्टर्स जो हैं उनको बुलवाएंगे, बुलवा के उनसे पूछेंगे कि हमारे इर्द गिर्द के मामलात जिनको हम हर रोज तो फेस करते हैं, लेकिन ना हमें कोई गाइड करने वाले हैं, ना रास्ता बताने वाले हैं, और जो बताने वाले हैं वो शायद मेरे जैसे लोग बैठ के टेलीविजन पे अपनी एक्सपर्टीज झाड़ते रहते हैं। ऐसा नहीं है। Let's get to the actual professional. और मैं ये चाहूंगा कि AJ Research और Pharma की तरफ से ताहिर महमूद साहब जो लीडिंग कंसल्टेंट डॉक्टर्स हैं उनको बुलवाएं और उनसे बात करें। ताहिर, ओवर टू you.
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ताहिर महमूद और मैं आपके पास एक नया प्रोग्राम लेके हाजिर हुआ हूं जिसका नाम है health point. Health point cover करेगा तमाम हेल्थ के केयर सेक्टर के की स्टेक होल्डर्स को, जिसमें हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, रेगुलेटर्स हैं, पेशेंट्स हैं, केमिस्ट्स हैं और फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं। हम इस प्रोग्राम में हर हफ्ते एक नए गेस्ट के साथ एक नए टॉपिक पे बात करेंगे और दो ऑब्जेक्टिव्स होंगे। पहला ऑब्जेक्टिव होगा नाजरीन के हम बताएंगे कि कोई भी अगर मर्ज़ है तो उसकी रीजंस क्या है, तो हम बात करेंगे क्यों के ऊपर, और दूसरा करेंगे how to treat it. Usually ये होता है नाजरीन, आप जानते हैं इर्द गिर्द जितने भी प्रोग्राम होते हैं डिफरेंट चैनल्स के ऊपर, उन प्रोग्राम्स में आमतौर पे एक ख़ास टॉपिक को जब उसकी हाइप क्रिएट होती है तो उसकी बात होती है, जैसे आजकल कोरोना वायरस की है, लेकिन once that issue is over वो प्रोग्राम ओवर हो जाते हैं। हम ऐसा नहीं करेंगे, we will go a long way.
इस प्रोग्राम को किक ऑफ करने के लिए मैं पहली दफ़ा जिस गेस्ट के साथ यहाँ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। One of the country's greatest and big big name of orthopedic surgery, spine surgery, and he is with me today. I am so lucky to have him on this program, and he is Professor Tariq Sohail from Doctors Hospital right now. Assalamu alaikum doctor साहब।
अस्सलाम जी ताहिर साहब, ये मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने हेल्थ पॉइंट इशू किया विद ऑब्जेक्टिव कि आप लोगों को मर्ज़ के बारे बताएं, उसकी अंडरस्टैंडिंग बताएं, उसके पॉसिबल जो सॉल्यूशंस हैं वो बताएं, क्योंकि आज तक हमने यही देखा कि कोई हेल्थ का इक्का दुक्का यहाँ पे शुरू करता है, वो भी एक ख़ास फोकस्ड होता है, उसमें इतनी डिटेल से या इतनी बेसिक तरीके से बात नहीं होती जो होनी चाहिए।
डॉक्टर साहब कैसे हैं आप?
इसके अगर देखा जाए बरक्स तो खाने पकाने के तो हर other channel will keep on telling you how to cook blah blah blah.
बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बीइंग
तो वो मेरे ख्याल में ये बड़ा हेल्थी intiative है और मुझे बड़ी खुशी हुई क्योंकि मेरी बड़ी अरसे से ख्वाहिश थी कि ऐसा हो कि एक हेल्थ का चैनल हो जिसमें अवाम उन्नास को बताया जाए कि आपने आपकी बीमारी क्या है, प्रॉब्लम क्या है, या जो भी आपको कोई इश्यूज़ हैं उसकी बेसिस क्या है ना, how to handle those in a scientific manner.
बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जब आपसे कई दफ़ा पहले भी बात हुई तो डॉक्टर साहब हमारी अक्सर डिस्कशन यही चलती थी कि हम हेल्थ के ऊपर बहुत सीरियस नहीं है। आप जानते हैं कि ना हमारे हेल्थ के ऊपर कोई बजट है, ना हमारी हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा awarness उस लेवल की है। सुनने वाले भी उतना ही सुनते हैं और सुनाने वाले भी उतना ही सुन, सुनाते हैं। डॉक्टर साहब, मेरे बहुत से व्यूअर्स आपको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन कुछ व्यूअर्स के लिए मैं चाहूँगा जितना आपने अपनी फील्ड में काम किया उसकी थोड़ी सी हाईलाइट्स बता दें।
मैंने काम क्या करना है, पहले तो मेरा नाम मोहम्मद Tariq Sohail है, मैं प्रोफेसर हूँ ऑर्थोपेडिक्स एंड स्पाइन सर्जरी का। मेरी बेसिक जो ट्रेनिंग है या ग्रेजुएशन जो केई से हुई थी, केई के बाद मैं बाहर चला गया, बाहर मैंने जनरल सर्जरी, उसके बाद ऑर्थोपेडिक्स में ट्रेनिंग ली, ऑर्थोपेडिक्स के बाद मैंने स्पाइन सर्जरी में स्पेशलाइज़ किया और स्पाइन सर्जरी मैंने जो बेसिक जो कॉन्सेप्ट है एंड I appreciate that, वो मैंने जर्मनी से हासिल किया। जर्मनी के बाद मैंने मुख्तलिफ़ मुल्कों में, फ़ार ईस्ट में और अमेरिका में मैंने अपनी जो स्पेशलिटी है उसको ज़्यादा पॉलिश किया और मुख्तलिफ़ टेक्निक सीखी और अल्हम्दुलिल्लाह ड्यूरिंग this procedure मैंने एकेडमिक से परे नहीं गया, मैंने अपने आप को भी इम्प्रूव करने की कोशिश करता रहा कि ताकि मैं बेहतर से बेहतर ट्रेनिंग हासिल कर सकूं, बेहतर से बेहतर टेक्निक डेवलप करूं और वापस पाकिस्तान में लाऊं। इस दौरान मैंने वही जो तरीका था कि मैंने एक प्रोफेसोरियल रोल में मैंने बहुत सारी सॉर्ट ऑफ चैप्टर्स और बुक्स लिखी जो ऑलमोस्ट पंद्रह बीस मुल्कों में प्रिंट हो चुकी हैं, जिसमें यूएसए, जर्मनी, इटली और यूके और इंडिया, पाकिस्तान, इवन ईरान।
अच्छा, ग्रेट।
ईरान में तो एक किताब की जो ट्रांसलेशन उन्होंने पर्शियन में की हुई है। इसी तरह अर्जेंटीना और ब्राज़ील और इस किस्म के मुल्क जो हैं जहाँ पे स्पेनिश बोली और पढ़ी लिखी जाती है, मेरी जो दो तीन किताबें जो ऐसी हैं उनका उन्होंने ट्रांसलेट ही स्पेनिश लैंग्वेज में किया हुआ। हालांकि मैंने जब पहली दफ़ा देखी वो किताब तो मैं सरप्राइज।
डॉक्टर साहब, ऑन लाइटर नोट, वो तो आपसे भी नहीं पढ़ी गई होगी अब।
वो मुझसे भी नहीं पढ़ी गई।
<laughs>
मैंने कहा जी ये, मैंने कहा मैं तो आपको किसी और ज़बान में दी थी। उन्होंने कहा जी आप छोड़ दें, हमने अपने मुताबिक कर ली हुई।
बिल्कुल सही।
इसी तरह यही हाल हुआ कि मैं एक दफ़ा ईरान गया हुआ था तो वहाँ एक किताब के जो सफ़े थे ना वो बड़े मुझे प्रोमिनेंट और बड़े फेमिलियर लग रहे थे। मैंने कहा ये किताब कहाँ की? वो कहते वो there is a professor professor Sohail in Lahore, तो ये उसकी किताब है। मेरा जो टैग था ना वो उल्टा हुआ हुआ, तो मैंने उसको सीधा किया।
Okay,
मैंने कहा यार वो तो मैं ही हूँ।
that's me,
वो मैंने कहा मुझे इसमें कोई शक नहीं। कहते we have translated this book in Persian language. मैंने कहा, कहते हमने आपसे परमिशन नहीं ली। मैंने कहा you don't need it. मैंने कहा आपने मेरे लिए बहुत इज़्ज़त है, मेरे मुल्क के लिए इज़्ज़त है, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की जो मेडिकल फ्रेटर्निटी है उसके लिए इज़्ज़त है कि इस किताब को आपने ट्रांसलेट किया, इस काबिल समझा कि इसको आप अपनी ज़बान में प्रिंट ट्रांसलेट करके प्रिंट करें।
that's that's your greatness. या डॉक्टर साहब, आज आपसे टाइम मिला है बात करने का, तो आप जानते हैं कि आपने हमेशा पेशेंट की वेलफेयर की बात की है और ये प्रोग्राम भी नाजरीन आप जानते हैं कि पेशेंट्स की वेलफेयर के लिए है। तो हम ये चाहेंगे कि आज जो ही आर्थोपेडिक सर्जन जहन में आता है डॉक्टर साहब, तीन चार बीमारियां तो बहुत प्रोमिनेंट हैं और उनमें से एक है हड्डियों का भुरभुरापन, जिसको ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। आप जानते हैं कि एल्डरली पेशेंट्स आपके पास जिसको कहते हैं थाउजेंड्स ऑफ पेशेंट्स ट्रीट होके गए होंगे। मैं चाहूँगा कि नाजरीन के लिए आसान अल्फाज में ये बताइए ऑस्टियोपोरोसिस है क्या, इसकी प्रेवलेंस क्या है और इसकी प्रिवेंशन क्या है।
देखें ऑस्टियोपोरोसिस जो है ना, लेट्स ऑस्टियोपोरोसिस होती क्या है उससे पहले आपको बताएं कि जब से बच्चा पैदा होता है, जब से चलना फिरना शुरू करता है, हड्डी जो है एक वो स्टैटिक चीज़ नहीं है, ये बहुत ही मेटाबॉलिकली एक्टिव टिश्यू है जो हर वक्त नया बनता है, पुराना एब्जॉर्ब हो जाता है, नया बनता है, पुराना एब्जॉर्ब होता रहता है, उसके साथ हड्डी की ग्रोथ होती रहती है। सबसे ज़्यादा जो ग्रोथ होती है इन टर्म्स ऑफ लंबाई, चौड़ाई और उसकी स्ट्रेंथ है, वो टीनेजर में होती, जिसमें आप चलते फिरते हैं, भागते हैं, स्पोर्ट्स में हिस्सा लेते हैं, आपकी खुराक भी ठीक होती है, जिसमें हड्डियाँ आपकी जो है वो लॉन्ग बोन्स या जो फ्लैट बोन्स हैं वो सारी जो हैं वो एक हद तक अपनी स्ट्रेंथ मेंटेन करती हैं। उसके साथ उनके जो मिनरल कंटेंट है वो भी मेंटेन करती हैं। इसके अलावा कुछ हड्डियों का फंक्शन है कि खून बनाना और खून के जो ज़र्रे मुख्तलिफ़ किस्म के हैं, खुलिये जिसे कहते हैं, वो बनाना, वो सारी चीज़ों को कंट्रीब्यूट करता है। तो आप चलते फिरते जब हैं तो आपकी जो चलने फिरने के दरमियान आपकी टांगों के ऊपर बोझ पड़ता है, आप शॉक एब्जॉर्प्शन होती है और आपको जो एम्बुलेटरी एक्टिविटी जो होती है, जो पेन फ्री होती है, वो आपको मुयस्सर आती। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है वो जो है अमल वो थोड़ा सा डिसरप्ट हो जाता है एजिंग प्रोसेस के साथ। कुछ इसमें ख़वातीन में जो मेनोपॉज जिसे कहते हैं उसमें हार्मोनल चेंजेस है जिसकी वजह से बोन थोड़ी सी अब्जॉर्ब ज़्यादा होती हैं बनने की निस्बत। इसी तरह मर्दों में जो यही ऑस्टियोपोरोसिस वो थोड़ी सी डिलेड और होती है औरतों की निस्बत, तो तकरीबन दस साल का फ़र्क होता है। उसमें मर्दों में यही अमल जो होता है उसमें हार्मोनल डिप्लीशन भी होती है, मगर उसके साथ दूसरी चेंजेस आके उनकी हड्डियाँ भी इतनी मजबूत नहीं रहती। वो आहिस्ता आहिस्ता जो भुरभुरापन है या उसके अंदर कंसेलस बोन का जो एलिमेंट है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है और उनकी हड्डियाँ बग़ैर किसी सिग्निफिकेंट चोट लगने के चलते फिरते टूट जाती हैं और मरीज़ यही समझते हैं कि शायद मेरा पाँव नीचे अटक गया था। होता ऐसा नहीं है।
जो यूजुअली होता है कि बुढ़ापे में कोई बाथरूम में गिर गया, उसकी हड्डी टूट गई, कई लोगों।
नहीं नहीं, बाथरूम में गिरने के अलावा चलते चलते कड़क।
अच्छा अच्छा, कुछ ने तो ये भी बताया कि एग्जेजरेशन तो नहीं है कि कई दफ़ा खांसने से डिस्क स्लिप हो जाती है, कुछ ऐसा होता है एल्डरली पेशेंट्स में?
हाँ नहीं, खांसने से डिस्क स्लिप नहीं होती। अगर टेंडेंसी पहले ही हो, डिस्क बल्ज हो या डिस्क स्लिप हुई हो, तो खांसने से इंट्रा अब्डोमिनल प्रेशर, उसके बाद इंट्रा डिस्कल प्रेशर, डिस्क के अंदर जो प्रेशर है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से टांगों में एकदम सनसनाहट, झंझनाहट या सुइयाँ सी चुभती या करंट सा पड़ता है या दर्द ज़्यादा होती है।
It has something to do with osteoporosis doctor साहब?
मगर नहीं नहीं, वो ऑस्टियोपोरोसिस की वजह नहीं होती। वो एक आपकी डिस्क जो है जिसे जिसे ये समझना चाहिए कि इंसान के अंदर शॉक अब्जॉर्बर अब्जॉर्प्शन मैकेनिज्म है।
जी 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 जी,
जब आप चलते हैं आपका वो वेट गेन करते, वेट जो कंप्रेशन जो है ना उसको एब्जॉर्ब करती है, वो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा वो डिस्क चूँकि कमज़ोर हो जाती है और जिसकी वजह न्यूक्लियस पल्पोसिस जो एक जेली सी होती है डिस्क के अंदर वो थोड़ा सा बाहर निकलती। जब वो बाहर निकलती तो जो भी ज़ोर वाली एक्टिविटी होगी, चाहे खांसना हो, छींक हो, चाहे वज़न उठाना हो, उससे वो थोड़ा सा न्यूक्लियस पल्पोसिस या जेली जो है वो बाहर निकलेगी और नर्व को दबाएगी।
डिस्प्लेस हो जाती है शायद।
नर्व जो है ना वो थोड़ी सी इरिटेट होगी, करंट पड़ेगा, टांगों में दर्द होगी, इस किस्म की कई अलामात होती हैं।
अच्छा, हम वापस आते हैं ऑस्टियोपोरोसिस पे। मुझे ये बताइएगा डॉक्टर साहब कि बच्चों में क्या होता है? बच्चों में भी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं, उस डिजीज़ को क्या कहते हैं?
देखें, बच्चों में हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं विटामिन डी की डेफिशिएंसी से, डिवर या उन लोगों के जो न्यूट्रिशन इनकी नहीं मिलती, जिसकी वजह से आपकी जो विटामिन डी है वो पूरी नहीं मिलती, दूध नहीं पीते पूरा, दही नहीं खाते या दूध कैल्शियम वाली चीज़ें नहीं लेते, जिसकी वजह से हड्डियों की जो जो विटामिन डी की डिमांड है वो पूरी नहीं होती, उनकी जो प्रोटीन डिमांड है वो पूरी नहीं होती, जिसकी हड्डियाँ नरम रहती हैं, वो बग़ैर किसी चोट लगे वो आहिस्ता आहिस्ता वो टेढ़ी हो जाती हैं, टूटती हैं। टूटना वो बड़ा माइक्रो लेवल पे होता है जो सिर्फ एक्सरे में नज़र आता है, वो हील भी हो जाती हैं। और अगर आप देखें उनकी एक्सरे तो मल्टीपल लाइंस नज़र आती हैं, जो पुराना एक माइनर सा फ्रैक्चर होता है, स्ट्रेस फ्रैक्चर जो चलते फिरते होता है बच्चों में, फिर वो हील भी हो जाता है। तो उसको फिर टेढ़ी हो जाती हैं हड्डियाँ, क्योंकि हड्डियों की जो बनावट है वो जो एंड्स के ऊपर ग्रोथ प्लेट्स होती हैं वहाँ से होती हैं, तो वो थोड़ा सा हाँ, एपिफिजियल और मेटाफिजियल के जंक्शन के ऊपर वहाँ पे वो जब वो हड्डी ग्रो करती है, अगर आपको न्यूट्रिशन नहीं से मिलती, प्रोटीन सही नहीं मिलती, कैल्शियम सही नहीं मिलता, बच्चा एम्बुलेंट इतना नहीं रहता, या कोई और सिस्टेमिक इलनेस है जैसे किडनी की बीमारी हो या मैल अब्जॉर्प्शन हो, या उनको बार बार कोई मोशन लगे रहते हों फॉर वेरियस रीजंस, तो वो उस वजह से वो हड्डियों का वो एंड थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि दे उससे वो एफर्ट ज़्यादा हो रही होती कि ताकि हड्डी और बने, तो वो हड्डियाँ फिर वज़न के साथ या एक्टिविटी के साथ टेढ़ी भी हो जाती हैं, तो उसमें दर्द होती है, बच्चा माल न्यूट्रिशन होता है, हड्डियाँ टेढ़ी होंगी, टांगें टेढ़ी होंगी, तो उसमें दुखन भी होती है उस जगह पे जो चौड़ी हो जाती हैं, या फिर चौड़ी हो जाती हैं, तो उसको आमतौर पे रिकेट्स कहते हैं।
कोलेजन के लेवल पे।
यही सूरत हाल एडल्ट में भी होती है, मगर उसे ऑस्टियोमलेशिया कहते हैं। हड्डी बनती ज़रूर है मगर नरम रहती और वो आहिस्ता आहिस्ता टेढ़ी या माइनर चोट से वो फ्रैक्चर हो जाती। ये जो हैं ये चीज़ें मुख्तलिफ हैं ऑस्टियोपोरोसिस से। ऑस्टियोपोरोसिस तो एज रिलेटेड या एज रिलेटेड ही कहना चाहिए, वो चीज़ें हैं जो एक प्राइमरी सेगमेंट है ऑस्टियोपोरोसिस।
और ये न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है जो दूसरी दो लेटर आपने,
जो दो रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है या कोई और प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ है जैसे कैल्शियम एब्जॉर्ब ना होना या कुछ फास्फेट या कैल्शियम की मेटाबॉलिक प्रॉब्लम होती हैं वो है, या रीनल डिसऑर्डर होते हैं जिसकी वजह से कैल्शियम और विटामिन डी वगैरह बनते भी नहीं और इनकी एसिमिलेशन बोन के अंदर सही नहीं होती, जिसकी वजह से वो उनको कैल्शियम और विटामिन डी की वो डिप्लीशन हो जाती है, हड्डियाँ नरम रहती हैं। उनकी वजूहात कुछ और हैं, उनके चाहे खाते पीते भी हों, इसके बावजूद अंडरलाइंग डिसऑर्डर की वजह से उनकी हड्डियाँ नरम हो जाएंगी या टेढ़ी हो जाएंगी या टूट जाएंगी।
That's great.
मगर osteoporosis is a different sort of disorder altogether. इसके सिम्टम कोई नहीं होते।
अच्छा,
मरीज़ आमतौर पे चला जा रहा है, ठीक है, वो बड़े, it's a silent killer.
is it a silent killer like thing? Okay
आपको उस वक्त ही पता चलता है जब आप गिरते हैं, मामूली सी आपको चोट लगती है मगर ठीक ठाक फ्रैक्चर हो जाता है। जो ऑस्टियोपोरोसिस साइलेंट किलर है, इसमें आपको ऑस्टियोपोरोसिस कोई साइन सिम्टम नहीं होते कि आप कहें कि जी ये बंदा जो है ना ऑस्टियोपोरोटिक है, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप यू कैन गेस, इसलिए कि जब आप देखें कि हड्डियां नरम हो जाती हैं ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से या भुरभुरेपन की वजह से, जो गिरने के अलावा जो चेंज उनको नज़र आती है वो उनकी कुब निकलना शुरू हो जाती है,
okay, kyphosis type, okay
काइफोसिस। वो कुब या काइफोसिस इसलिए आता है कि जब हड्डी नरम होती तो आपकी डेली एक्टिविटी, मस्कुलर एक्टिविटी, आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स ज़मीन की, ये सारी मिलजुल के आपको एक तो काइफोसिस नेचुरल होता है जो एक पोस्चर का हिस्सा है, वो एग्जैजरेट होना शुरू हो जाता है। वो इसलिए कि छोटे छोटे माइक्रो फ्रैक्चर होते हैं जो आस पास में मिल के तो वो मोहरे की शेप बदल देते हैं। मोहरा नॉर्मली रेक्टेंगुलर होता है, स्क्वेरिश नहीं होता मगर रेक्टेंगुलर होता है, very well balanced anterior and the posterior part.
या
मगर जैसे ही ऑस्टियोपोरोसिस आना शुरू हो जाता है, आहिस्ता आहिस्ता उसकी शेप जो वेज शेप होना शुरू हो जाती है। तो अगर आप देखें कि मल्टीपल वेजेस हों स्पाइन के अंदर तो वो खूब निकलना शुरू होता है। फिर उसके साथ आपके पीछे मसल फटीग शुरू हो जाएगी, बोन पेन शुरू हो जाएंगी। फिर उसके साथ जो माइक्रो फ्रैक्चर्स हैं जो वक्त के साथ और बढ़ते हैं वो थोड़े से दर्द करना शुरू हो जाते हैं। बाज़ का तो उनको नर्व इम्पिंजमेंट शुरू हो जाएगी, अगर गिर जाते हैं कहीं खुदा ना करे तो वो उनको पैरालिसिस वगैरह भी हो सकता है। और दूसरा चूँकि वो कुब निकलता है, काइफोसिस होती है, तो उनका पोस्चर जो है ना, बॉडी इमेज वो चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से कई लोग बड़े डिप्रेस रहते हैं कि जी मैं तो कुब्बा हो गया।
अच्छा, ओके,
फिर वो दूसरा अगर आप देखें उनकी रिब्स जो हैं वो पेल्विस के साथ मिली तो नहीं होती मगर उसके डिस्टेंस कम हो जाती, जिसकी वजह से उनका खाना पीना कम हो जाता है, वो खाते पीते कम है, क्योंकि अगर ये पेट का जो अवेलेबल स्पेस है वो अगर कम हो जाएगी तो उनको थोड़ी सी रोटी खाने के बाद कहेंगे मेरा पेट भर, हाँ पेट भर गया, हाँ स्टोरेज कम हो जाएगी।
अच्छा अच्छा, अच्छा, बिल्कुल सही, स्टोरेज कम हो जाएगी, स्टोरेज स्पेस या या
तो ये मल्टीपल फैक्टर्स हैं। मगर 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 kyphosis is a natural sort of age related event, तो इसमें मल्टीपल प्रॉब्लम्स होती हैं।
वेरी इंटरेस्टिंग डॉक्टर साहब, very interesting.
और उसके अलावा ऑस्टियोपोरोसिस के अलावा जो वक्त के साथ जो मोहरे घिस जाते हैं, उनकी डिस्कें ख़राब हो जाती हैं, they add to the problem. अगर उसके अलावा और कोई इश्यूज़ हों लाइक वो कुछ दवाइयाँ ले रहे हैं ऐसे, जिस
Kyphosis can lead to spondylosis और वो अलग है बिल्कुल।
स्पॉन्डिलोसिस एक अलग चीज़ है।
अच्छा, इस
Spondylosis is a wear and tear of the facet joints, disc वगैरह एंड रिजल्टिंग दूसरी जो तब्दीलियां आती हैं उनको uh, देखने के लिए, करेक्ट करने के लिए, उसमें नर्व इम्पिंजमेंट, स्पाइन स्टेनोसिस है कि आप चलते चलते आपकी टांगें सो जाती हैं, आपके पाँव में दर्द शुरू हो जाती है, या कुछ अर्सा चलने के बाद यानी कि से हाफ ए किलोमीटर या इससे भी कम बीस पच्चीस तीस गज़ या सौ गज़ की कहते हैं कि टांगें सो गई, आप बैठ जाते हैं, आप ठीक हो जाते हैं। फिर उसके बाद चलना शुरू, आपकी टांगें फिर सो जाती हैं। तो ये स्टेनोसिस की वजह से होती है, जिसमें जैसे अगर आप स्पॉन्डिलोसिस हो तो उसमें सेकेंडरी चेंजेस आती हैं कमर के अंदर, जिसकी वजह से आपकी जो हराम मगज़ और उससे जो नसें बाहर निकलती हैं वो इम्पिंच हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो उसके अंदर उसी स्पेस नहीं रहती और चलने फिरने के लिए इतनी वो जगह या कैपेसिटी नहीं रहती कि वो फंक्शन सही कर सकें। दूसरा, जब वो काइफोसिस होता है या वहाँ पे स्टेनोसिस हो जाती तो उसके अंदर मूवमेंट भी कम हो जाती, तो वो नई हड्डी जिसे पंजाबी के अंदर चुंजियाँ बन गई हैं, वो चुंजियाँ जो हैं या ऑस्टियोफाइट जिसे कहते हैं, वो अल्लाह ताला ने एक मकसद के लिए बनाते हैं, मगर उसका साइड इफ़ेक्ट या डाउन साइड ये होती है कि वो नर्व टिश्यू या स्पाइनल कॉर्ड वगैरह इस किस्म की चीज़ों को इम्पिंज करते हैं, जिसका टांगें सो जाना, पाँव में दर्द हो जाना, चलते फिरते वक्त उनको उलझन होनी पाँव में या टांगों में, ये सारी चीज़ें उसके साथ they are part of aging process.
हम्म हम्म Okay,
तो ये बहुत हद तक आप इसको मिटिगेट कर सकते हैं, आप उसको
नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा एग्जैक्टली यही था डॉक्टर साहब, मैं ये पूछना चाह रहा था, मुझे ये बताइएगा कि अगर हम तीनों को, रिकेट्स को, ओस्टियोमलेशिया को और ओस्टियोपोरोसिस को प्रेवलेंस वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा प्रेवलेंस किसकी है?
न्यूट्रिशनल और मेटाबॉलिक डिसऑर्डर जो अपनी जगह पे हैं उनको आप एक सेपरेट एंटिटी रखें तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उनके पीछे कोई ना कोई बीमारी और होती।
और राइट, ठीक है। और उनका ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स टोटली डिफरेंट होंगे इसकी बेसिस पे।
जैसे किडनी की किडनी की प्रॉब्लम वो टोटली डिफरेंट है। That depends कि जी उसके नीचे अंडरलाइंग बीमारी क्या है, किडनी का प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन है, या जो है मैल अब्जॉर्प्शन है, या आईबीएस है, ये बे, बेशुमार वो बीमारियां और हैं, या उनकी कैल्शियम और फास्फेट उसकी मेटाबॉलिज्म ही जो है एबनॉर्मल है, जिसमें बेशुमार और वेरिएंट आते हैं, उनका ट्रीटमेंट अलग है।
ओके,
ऑस्टियोपोरोसिस जो है, जो उम्र के साथ जो जोड़ ना जो आपकी हड्डियाँ जो भुरभुरी हो जाती हैं, वो एक तो औरतों में हार्मोनल डिप्लीशन, एस्ट्रोजन जो डिप्लीशन होती उसकी वजह से, और मर्दों में टेस्टोस्टेरोन डिप्लीशन जो थोड़ी सी औरतों से को आठ दस साल बाद आती है। इसके अलावा आपकी इनएक्टिविटी, लॉस ऑफ एक्सरसाइज, आपका सीडेंट्री लाइफस्टाइल, आप सारा दिन शहजादे बैठे टीवी देख रहे हैं, रिमोट कंट्रोल से उठने ही नहीं, ना बच्चों में और बड़ों में दोनों में है।
जो आजकल हमारे अब ट्रेंड बन गए हैं, बिल्कुल you are absolutely right, ऐसा ही है।
तो वो वो देखें, स्पॉन्डिलोसिस एजिंग प्रोसेस है, Osteoporosis will aggravate the spondylosis, मगर स्पॉन्डिलोसिस प्राइमरी जो है it's a where it's a different entity.
By itself it's a different entity and disease.
इसके अंदर जो आपकी डिस्क ख़राब होती है, फैसेट जॉइंट ख़राब होते हैं, इसकी वजह से जो न्यूरल टिश्यू जो है वो इम्पिंज करता है या दर्द करता है या इंस्टेबिलिटी डेवलप होती है। जहाँ तक दरमियान में ऑस्टियोपोरोसिस का ज़िक्र मैंने किया था कि ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर जो है ना वो हड्डियाँ नरम हो जाती हैं, वो खोखली हो जाती हैं, उनके अंदर वो ना तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ इतनी रहती है और ना ही वो इतनी रेजिस्टेंट होती हैं आपकी डे टू डे एक्टिविटी और जल्दी टूट जाती हैं। उनका इलाज बहुत हद तक प्रिवेंटिव है। मैं आपको बताऊं कि आपके जो डेली आप आप चलते फिरते हैं ना, ये मत समझें कि हड्डी फीमर या थाई की या टांग की हड्डी ये स्टैटिक है, नहीं, ऐसी बात नहीं है।
अच्छा,
ये अगर आप इनकी स्टडी करें इलेक्ट्रॉनिक इसके ऊपर सेंसर रख के, तो there is all the time जब आप चलते फिरते हैं माइक्रो मोशन है, बहुत वो इलेक्ट्रॉनिकली आप पिक कर लेते हैं कि कितनी मूवमेंट हो रही है।
ओके, ऑलराइट,
तो वो जो मूवमेंट है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है। वो इम्पोर्टेंट इसलिए है कि एवरी टाइम जब आप चलते फिरते हैं और इसमें एक्सरसाइज, एम्बुलेटरी एक्टिविटीज़, इवन घर के अंदर चलना फिरना, बाहर चलना फिरना, दे ऑल इन्वॉल्व। उससे ये है कि जब ये हड्डियाँ मूव करती हैं उससे इलेक्ट्रिकल करंट्स जनरेट हो जनरेट होते हैं, हड्डी के अंदर डिफरेंट होता है, बाहर डिफरेंट होता है, जिसकी वजह से उसके अंदर कैल्शियम और प्रोटीन की डेपोजिशन और दूसरी जो मिनरल्स हैं उनकी सब की डेपोजिशन को सपोर्ट मिलती है।
ग्रेट,
अगर आप चलते फिरते नहीं हैं तो आपकी हड्डियाँ नरम रहेंगी। दैट्स द रीज़न आपकी वेट बेयरिंग एक्सरसाइज जो भी हैं, चाहे वॉक हो चाहे दूसरी एक्टिविटीज़ हों, जिसमें जो भी आप वेट बेयरिंग एक्टिविटी चलने फिरने से लेकर दौड़ लगाने तक है, वो सारी activities they are important for the bone strength, bone health and bone formation. अगर आप टीन एजर हैं, आप फिज़िकली एक्टिव रहते हैं, आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। टीन एजर में अगर आपको फिज़िकल एक्टिविटी और खेल कूद में हिस्सा लेने के साथ आपकी खुराक भी ठीक रहती, आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। अगर आप लेड बैक आपका अप्रोच है, आप फिरते ही नहीं हैं, सारा दिन बैठे पड़ा उठा, वो भी उल्टे सीधे पोस्चर के साथ, तो वो उसमें हड्डियाँ नरम रहेंगी और वो उस देर तक नहीं चलेंगी और वो जो पर्टिकुलर ख़वातीन में वो मीनोपॉज से पहले ही वो ऑस्टियोपोरोसिस आनी शुरू हो जाएगी। सो, इसलिए physical activity, weight bearing exercise, they are important in the teenagers and in any age group whichever you come across. तो उसमें ये है कि बोन की जो हेल्थ है वो वेट बेयरिंग, मस्कुलर एक्टिविटी इससे रिलेटेड है, along with the vitamin D and calcium and all those things, जो भी न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट या न्यूट्रिशनल डिमांड एक होती है उस एज के मुताबिक। इसके अलावा अंडरलाइंग डिसऑर्डर्स कितनी हैं, एक हमारे यहाँ डायबिटीज़ बहुत कॉमन है, डायबिटीज़ हड्डियों को नरम करती है, ऑस्टियोपोरोसिस करती है। दूसरा एक हमारे यहाँ एक बड़ा खौफनाक रुझान है जो अनफॉर्चुनेटली अभी भी है, हकीमों, तबीबों और नॉन प्रोफेशनल, नॉन क्वालिफाइड लोगों के पास जाना जो स्टीराइड खिला देते हैं।
बिल्कुल सही, ऐसे बहुत कॉमन है।
स्टीराइड पाकिस्तान के अंदर बहुत खिलाया जाता है, डिफरेंट पोर्शंस में, डिफरेंट फक्कियों में, डिफरेंट पानी के उनका जी दम किया है पानी है।
कहते हैं इतने डॉक्टर नहीं यूज करते स्टीराइड जितने नॉन डॉक्टर्स यूज कर रहे होते हैं।
नहीं नहीं नहीं, स्टीराइड डॉक्टर भी यूज़ करते हैं। डॉक्टर देखें, जुडिशियस यूज़ स्टीराइड का इम्पोर्टेंट है और जस्टिफाइड है, मगर नॉन डॉक्टर जो हैं जिनको पता ही कोई नहीं, वो तो कहते हैं कि जी फक्की चपाओ ते दो।
नॉन डॉक्टर्स ज्यादा करते हैं, अनरिलीजियस यूज होता है उनका।
देखिए ना, आप कई सुना कि जी फलां पीर साहब फलां जो है वो पानी देता है, उससे ठीक हो जाता है, उसमें कुछ भी नहीं है पानी में, स्टीराइड डाले हुए।
हम्म, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
हाँ, वो एक बड़े ड्रम में या घड़े में वो एक दो किलो डाल दिया, वो वो होता है ट्रांसपेरेंट ही बनता है पानी, बाद में कोई ना तो चेंज होता है उसका कलर, मगर वो पीता मरीज़ तो चूँकि स्टीराइड पीने से फौरी तौर पे यू फील बेटर, रिस्पॉन्ड करता है, तो वो मरीज़ कहते हैं जी मैं तो ही फील बेटर कि जी क्या बात है जी, इसमें दम दरूद हो गया, ठीक हो गया।
डॉक्टर साहब आपके साथ एक रिस्पॉन्स आता है बॉडी का तो उसे लगता है हाँ ही फील्स बेटर, और कहता है शायद दम से मैं ठीक हो गया। <laughs> बिल्कुल सही,
हालांकि steroid induced osteoporosis is a difficult situation, It's a severe deformity producing condition. इसमें फ्रैक्चर ज़्यादा होते हैं, उनको इलाज करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसका ऑपरेशन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसके बाद उसको मेंटेन करना कि इसकी हेल्थ ठीक रहे हड्डियों की, वो भी थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है। इसलिए स्टीरॉयड इंड्यूस्ड हमारे मुल्क के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस बहुत कॉमन है और ये सारी अताई हकीम, ये जो दम दरूद एंड ब्ला ब्ला वाले जो हैं, ये सब करते
डॉक्टर साहब, वक्त की कमी है, जी नहीं चाह रहा कि इस प्रोग्राम को ख़त्म किया जाए। मेरे पास मैं जब आपने बात की तो मुझे एंड पे एक आइडिया हुआ, और नाजरीन आप भी देखेंगे कि हमें खाली ऑस्टियोपोरोसिस की नहीं, डॉक्टर साहब ने जब बात की तो हमें लग रहा है कि ऑस्टियोपोरोसिस को फर्दर सेगमेंटाइज किया जा सकता है। जैसे डॉक्टर साहब ने बात की कि जी इसको ऑस्टियोपोरोसिस को आप स्टीराइड रिलेटेड भी बात कर सकते हैं, पीछे जो आपकी डिफरेंट इश्यूज़ हैं, हेल्थ इश्यूज़ हैं, उनके साथ लिंक करके। तो डॉक्टर साहब ने खुद नाजरीन बहुत सी ऐसी चीज़ें और बहुत सी ऐसी बातें बताई हैं जो मेरे लिए बिल्कुल नई थी। मेरी तो बहुत लर्निंग हुई है और डेफिनेटली आप लोगों की भी लर्निंग हुई होगी। हम चाहेंगे कि डॉक्टर साहब को हर दफ़ा एक नए टॉपिक पे कहें। इससे पहले डॉक्टर साहब आप चाहेंगे एक मैसेज देना?
हैं। हाँ, मैं ये कहना था कि एक्टिव लाइफस्टाइल इख्तियार करें, अपनी खुराक ठीक रखें। ये नहीं कि आप ढेर सारा खाएं तो तभी आप मजबूत होंगे, नहीं, बैलेंस्ड लाइफस्टाइल, आपके अंदर दूध और दही और कैल्शियम वाली चीज़ें और प्रोटीन्स होनी चाहिए और एक्टिव रहें, चलें फिरें, खुश रहें तो ठीक रहें।
डॉक्टर साहब, thank you very much for being with us, it was an honour to see you. और आपके साथ और बहुत से टॉपिक्स पे फिर नेक्स्ट टाइम बात होगी। नाजरीन, आज का प्रोग्राम में आपने देखा, इस प्रोग्राम में मेरे कहने के लिए कुछ नहीं बचा। डॉक्टर साहब ने बहुत क्लियरली एलेबोरेट कर दिया है कि prevention is better than cure. आज आप प्रिवेंट करेंगे, कल आप ठीक रहेंगे, और यही हमारा मैसेज है। अगले हफ्ते एक नए गेस्ट के साथ एक नए टॉपिक पे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। मैं हूं ताहिर महमूद और आपके लिए लेकर आ रहा हूं प्रोग्राम एजे हेल्थ पॉइंट। इसमें हम बात करेंगे पाकिस्तान में हेल्थ केयर सेक्टर की इंप्रूवमेंट की। हम आपकी बात करवाएंगे हेल्थ सेक्टर के की स्टेक होल्डर से, patients, doctors, pharmacies, pharmaceutical companies, drug regulators and government officials. तो देखते रहिए AJ health point. AJ Health Point, a joint venture of Just1TV and AJ Research and Pharma. Your gateway to good health.